हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं Ajay Gupta और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Ajay Gupta Edupoint. जो भी स्टूडेंट मेरा ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं या मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टूडेंट, हम chemical reaction and equation जो कि केमिस्ट्री का पहला चैप्टर है क्लास टेंथ का, हम वो पढ़ रहे हैं। उसमें मैंने तीन वीडियोस बना दिए हैं, तो ये मेरा फोर्थ वीडियो है। तो जिन भी स्टूडेंट ने मेरे पहले तीन वीडियो नहीं देखे हैं chemical reactions on equation chapter पे, तो उनके लिए मैं क्या करूँगा, इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उन तीनों वीडियो का लिंक जो है वो डाल दूँगा। तो आप उस लिंक को क्लिक करके मेरे पिछले तीनों वीडियोस देख सकते हो। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हमारा स्टूडेंट आज का टॉपिक है balanced chemical equation and unbalanced chemical equation. Student, हम अब पढ़ेंगे इस चैप्टर में या इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Balanced chemical equation क्या होती हैं और Unbalanced chemical equation क्या होती हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं balanced chemical equation. An equation in which the number of atoms of each element is equal on the two sides of an equation is called balanced chemical equation. Student, chemical equation क्या होती है, chemical reaction क्या होती है, ये मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बता दिया है। तो एक ऐसी इक्वेशन जिसमें हर एक जो एलिमेंट है उसके जितने भी एटम्स हैं उनकी जो क्वांटिटी है या नंबर है इक्वेशन के दोनों साइड्स पे बराबर होना चाहिए। स्टूडेंट, इक्वेशन की जो दो साइड्स होती हैं, लेफ्ट वाली साइड को हम बोलते हैं रिएक्टेंट साइड और राइट साइड वाली साइड को हम बोलते हैं प्रोडक्ट साइड। तो उसमें क्या होना चाहिए, बैलेंस chemical equation के लिए हर एक एलिमेंट के number of atoms left side पे और राइट साइड पे, दोनों साइड पे क्या होने चाहिए, बराबर होने चाहिए। उस तरह की इक्वेशन को हम बोलते हैं Balanced chemical equation. चलो स्टूडेंट, एग्जाम्पल इसकी डिस्कस करते हैं। Zinc reacts with dilute sulphuric acid to give zinc sulphate and hydrogen. Student, जब भी हम क्या करते हैं जिंक मेटल को, जिंक क्या है स्टूडेंट, जिंक एक मेटल है जिसका सिंबल Zn है। जब भी हम जिंक मेटल को डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड के साथ रिएक्ट करवाते हैं, डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड का फॉर्मूला स्टूडेंट होता है H2SO4। जब हम जिंक को क्या करते हैं कि डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड में डालते हैं, उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, या तो हमें कोनिकल फ्लास्क लेनी पड़ेगी या हमें राउंड बॉटम फ्लास्क लेनी पड़ेगी। उसमें हमें डालना पड़ेगा जिंक सल्फ डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड और उसमें हम क्या करेंगे, जिंक मेटल को ऐड कर देंगे या जिंक ग्रेन्यूल डाल देंगे।
उन दोनों के बीच में जब रिएक्शन होगी तो हमें मिलेगा जिंक सल्फेट और हाइड्रोजन गैस मिलेगी हमें, जो कि बबल फॉर्मेशन में होगी। जो बबल फॉर्मेशन टेक्स प्लेस होगी इस रिएक्शन के दौरान वो होगी due to the formation of hydrogen gas. अब बात करते हैं स्टूडेंट्स की रिएक्शन की। Zn हो गया zinc plus H two S O four हो गया सल्फ्यूरिक एसिड, और हमें क्या मिलेगा प्रोडक्ट में, Z N S O four जो कि जिंक सल्फेट का फॉर्मूला है, और प्लस हमें मिलेगी हाइड्रोजन गैस जिसको हम लिखते हैं एच टू। अब स्टूडेंट हमने क्या करना है, इसमें हमारे पास देखो रिएक्टेंट साइड पे कौन कौन सा एलिमेंट यूज़ हो रहा है। एक जिंक एलिमेंट यूज़ हो रहा है, एक हाइड्रोजन एलिमेंट यूज़ हो रहा है, एक सल्फर यूज़ हो रहा है और एक ऑक्सीजन यूज़ हो रहा है। स्टूडेंट इस रिएक्शन में रिएक्टेंट पे हमारे चार एलिमेंट यूज़ हो रहे हैं, जिंक, हाइड्रोजन, सल्फर और ऑक्सीजन। अब हमने स्टूडेंट क्या करना है, इनका जो नंबर ऑफ एटम है लेफ्ट साइड पे यानी कि रिएक्टेंट साइड पे और राइट साइड पे यानी कि प्रोडक्ट साइड पे, हमने इनकी काउंटिंग करनी है इनके एटम्स की, नंबर ऑफ एटम्स की, कि क्या हर एक एलिमेंट के नंबर ऑफ एटम दोनों साइड पे बराबर हैं या नहीं। और जबकि Balanced होने के लिए उसके नंबर ऑफ एटम, हर एलिमेंट के नंबर ऑफ एटम दोनों साइड पे, रिएक्टेंट साइड पे और प्रोडक्ट साइड पे क्या होने चाहिए, बराबर होने चाहिए। तो चलो स्टूडेंट्स काउंट करते हैं इनके number of atoms of each element. सबसे पहले बात करते हैं नंबर ऑफ जिंक एटम्स की। तो स्टूडेंट आप रिएक्शन में देख सकते हो कि रिएक्टेंट साइड में जिंक के कितने एटम हैं, एक है। अब राइट साइड पे देखो जिंक के कितने हैं, जिंक एलिमेंट के कितने एटम हैं, एक ही है। तो इसका मतलब है जिंक एटम जो है वो रिएक्टेंट और प्रोडक्ट साइड दोनों में बराबर है। उसके बाद स्टूडेंट बात करते हैं हाइड्रोजन एटम की। हाइड्रोजन एटम लेफ्ट साइड पे यानी कि रिएक्टेंट साइड पे दो हैं, एच टू लिखा है यानी कि हाइड्रोजन के दो एटम्स हैं। उसी तरह से प्रोडक्ट साइड पे भी हाइड्रोजन एच टू लिखा है यानी हाइड्रोजन जो है हमारे पास दो हैं। तो इस केस में हाइड्रोजन एटम भी क्या है, बराबर हैं इस इक्वेशन में। अब उसके बाद स्टूडेंट बात करते हैं सल्फर एटम की। सल्फर एटम रिएक्टेंट साइड पे एक है और प्रोडक्ट साइड पे भी एक है, यानी कि ये भी क्या है, सल्फर भी क्या है, बराबर है रिएक्टेंट और प्रोडक्ट साइड में। उसके बाद स्टूडेंट बात करते हैं ऑक्सीजन एटम की। तो रिएक्टेंट साइड पे ऑक्सीजन एटम जो है वो चार हैं, ओ फोर लिखा हुआ है यानी कि चार एटम हैं। और प्रोडक्ट साइड पे भी देखो आप ऑक्सीजन जो है वो भी कितने हैं, चार हैं, यानी कि ऑक्सीजन भी बराबर हैं। तो इस तरह से स्टूडेंट इस रिएक्शन में हमने देखा कि इस रिएक्शन में क्या है कि चार डिफरेंट एलिमेंट हमने यूज़ किए हैं और उनका जो नंबर ऑफ एटम है वो रिएक्टेंट साइड और प्रोडक्ट साइड पे सारे के सारे जो एलिमेंट हैं उनके जो एटम्स हैं, नंबर ऑफ एटम है वो भी क्या आ रहे हैं, इक्वल आ रहे हैं। तो इस तरह की रिएक्शन को हम बोलेंगे Balanced chemicalequation. चलो स्टूडेंट अब बात करते हैं Unbalanced chemicalequation की।
Student, unbalanced chemical equation को स्केलेटल chemical equation भी कहते हैं, ये इसका दूसरा नाम है। An equation in which the number of atoms of different elements is not equal on the two sides of the equation is called an unbalanced और स्केलेटल chemical equation. एक ऐसी इक्वेशन जिसमें नंबर ऑफ एटम जो हैं डिफरेंट डिफरेंट एलिमेंट्स के, वो दोनों साइड्स पे बराबर नहीं होंगे। उनमें से स्टूडेंट अगर एक भी एलिमेंट के एटम बराबर नहीं होंगे तो हम उस इक्वेशन को स्केलेटल या फिर Unbalanced chemical equation कहेंगे। फॉर एग्जांपल के तौर पर hydrogen burns in oxygen to form water. Hydrogen को जब हम ऑक्सीजन के साथ कंबाइन करवाते हैं या बर्न करते हैं तो वो बना देता है वाटर। तो ये है स्टूडेंट chemical reaction, और जो नीचे लिखी हुई है वो है chemical equation. तो जिन स्टूडेंट को chemical reaction और chemical equation का नहीं पता है तो वो मेरे प्रीवियस वीडियो देख के वहाँ से chemical reaction क्या होती है या chemical equation क्या होती है वो उस वीडियो पे जाकर सीख सकते हैं, और उस वीडियो का लिंक जो है वो मैं इस वीडियो में डाल दूंगा। अब बात करते हैं इसकी chemical reaction की। हाइड्रोजन को लिखते हैं हम H two प्लस ऑक्सीजन को लिखेंगे O two गिव्स वाटर को लिखेंगे H two O. अब देखेंगे कि ये इक्वेशन Balanced है या Unbalanced है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे स्टूडेंट, लेफ्ट साइड पे यानी कि रिएक्टेंट साइड पे और राइट साइड पे यानी कि प्रोडक्ट साइड पे हम हर एक एलिमेंट के नंबर ऑफ एटम्स क्या करेंगे, काउंट करेंगे। तो इस रिएक्शन में या इस इक्वेशन में हमारे पास दो ही एलिमेंट यूज़ हो रहे हैं, एक हाइड्रोजन और दूसरा ऑक्सीजन। तो एलिमेंट कौन कौन सा यूज़ हो रहा है इस रिएक्शन में या इक्वेशन में, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। और हाइड्रोजन स्टूडेंट लेफ्ट साइड पे कितने हैं, वो हैं टू, और राइट साइड पे भी कितने हैं हाइड्रोजन, वो भी कितने हैं, टू। यानी इस केस में हाइड्रोजन जो है वो इस इक्वेशन में बराबर हैं। उसके बाद स्टूडेंट बात करते हैं ऑक्सीजन की। ऑक्सीजन जो है उसके लेफ्ट साइड यानी रिएक्टेंट साइड पे कितने हैं एटम्स हैं, वो है दो, और प्रोडक्ट साइड पे कितने ऑक्सीजन एटम है, वो है एक, वन ही है। तो इस केस में ऑक्सीजन के नंबर ऑफ एटम स्टूडेंट बराबर नहीं आ रहे हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये जो इक्वेशन है ये अनबैलेंस या स्केलेटल chemical equation है, क्योंकि इसमें ऑक्सीजन के जो नंबर ऑफ एटम है इस इक्वेशन में वो बराबर नहीं आ रहे हैं। तो इस तरह की इक्वेशन को हम बोलते हैं Unbalanced और स्केलेटल chemical equation. स्टूडेंट, जिसको भी ये मेरा वीडियो पसंद आया हो तो please like this video, comment on it and as well as share this video. Thank you student so much for watching the full video.